Dear students, how are you all? I hope from you you are very well, happy and safe at your homes. Okay, if you have any type of problem, so you can ask me, okay, without any hesitation. तो बच्चों, हम लोगों ने लास्ट टाइम पर क्या पढ़ा था? हम लोगों ने लास्ट टाइम पर ओमरी सर्च फॉर फुल्स ये स्टोरी हम पढ़ रहे थे, जो कि कहाँ से अडॉप्ट की गई है? एन अफ्रीकन फॉक टेल से। ये एक अफ्रीकन फॉक टेल है, इसको, इसका नाम है Omri search for fools. Okay my dear students, so last time हमने ये सीखा, पढ़ा था कि एक ऑक्स था बहुत ही बड़ा, ठीक है, जिससे वहाँ के लोग पर, मतलब चाहते थे कि उसको हटा दे। कौन, क्या नाम था उसका? अ, ओमरी, ठीक है, ओमरी हटा दे, बट कोई नहीं। ओमरी की एक दिन वो ओमरी बाहर गया किसी काम से, और ओमरी की वाइफ को मिलके लोगों ने उल्लू बनाया। कैसा बेवकूफ़ बनाया? कहा कि आपको पता है मैंने एक सपना देखा था जिसमें आपके घर में एक बच्चा आया है और वो बहुत ही ब्यूटीफुल है और बड़ा होकर बहुत ही रिच और क्लेवर बनेगा, मतलब चतुर बनेगा, और लेकिन ये सपना आपका तभी पूरा होगा जब इस ऑक्स को आप यहाँ से, मतलब इस ऑक्स को मार डालिए, ठीक है। तो उसने वैसे ही होने दिया। अब जब उसका हस्बैंड आता है, इट मीन्स ओमरी, ओमरी आता है, उसने पूछा कि कहाँ गया, तो उसने बोला उसको तो मैंने स्लाउटेड कर दिया, मीन्स मार दिया है। तो वो चिल्लाया बहुत तेज और पूछा क्यों, क्योंकि वो तो उसको बहुत प्यार करता था, ठीक है। She told him about the vision of the man had. उसने, अ, उसको बताया, किसको, अपने हस्बैंड को बताया कि एक सपना ऐसा देखा था कुछ लोगों ने, and said soon we will be blessed with a beautiful child who will bring us great fortune. It in order to do so, so I, it will, sorry, it was necessary to sacrifice an ox, so I gave away ours. Okay, तो उसने उसको पूरी बात बताई। क्या बात बताई कि किसी, मतलब यहाँ पे कुछ जो एक आदमी होता है तो मैन होता है, कई आदमी थे, उन लोगों ने सपना देखा था कि, आ, हमारे घर एक ब्यूटीफुल सा चाइल्ड आएगा और बहुत ही वो भाग्यवान होगा, इसी वजह से मैंने ऐसा ऐसा कर दिया। उन्होंने बोला कि इसके लिए ये नेसेसरी है कि आपको ऑक्स, अ, के साथ सेक्रीफाइस करना पड़ेगा। तो ओमरी वॉज फ्यूरियस, ओमरी बहुत ही गुस्सा हुआ। यू आर अ फूल, तुम एक मूर्ख हो। किससे बोला? अपनी वाइफ से बोला। और I am leaving this house to search for a fool as great as you are, और मैं ये घर छोड़ रहा हूँ और तुमसे भी बड़ा से बड़ा जो मूर्ख होगा उसको ढूँढने जा रहा हूँ, ठीक। आई विल नॉट रिटर्न, मतलब तुमसे ज़्यादा इस दुनिया में कोई और मूर्ख नहीं होगा, उसका कहना एक, एक तरीके से ये भी था।
ठीक है। I will not return home till I find a person who is equally foolish. मैं तब तक घर नहीं लौटूँगा जब तक तुम्हारे जैसा एक पागल और नहीं ढूंढ लेता। With these words Omri rode away on his donkey. और इस वर, इस वर्ड, वर्ड्स के साथ ओमरी अपना घर छोड़ देता है और एक डंकी के साथ निकल लेता है। In course of time Omri researched a big house with a veranda in front of it. Um, Omri, Omri वहाँ एक ऐसे घर पे पहुँचा जो बहुत बड़ा था और उसके सामने बिल्कुल वेरेंडा था, ठीक है। The house seemed to belong to a rich man. Omri was tired, so he got off his donkey and rested in his in the veranda. वो ऐसा लग रहा था वो घर के देखने से कि किसी अमीर आदमी का है। और वो ओमरी जो बेचारा इतना चल घर छोड़ के निकला है तो थक गया है, थका हुआ हारा था, तो उसने तुरंत क्या किया कि डंकी को भी वहीं पर टेक ऑफ किया और ख़ुद को भी वहीं पर आराम के लिए रोक लिया और उसी वेरेंडा पे बैठ गया, रेस्ट करने लगा, ठीक है। He was seen sitting there by a woman who was one of the servants of the household. She said to him, Master, where do you come from? तभी उसने क्या देखा कि वहाँ एक औरत आती है, वो शायद सर्वेंट थी, सर्वेंट थी उस घर की। तो उसने बोला कि master where do you come from, आप कहाँ से आए हो, ठीक है। तो फेयरिंग मतलब मास्टर उसने, अ, रिगार्ड करते हुए बोला, ठीक है, सम्मान देते हुए। Fearing they might be told to leave that place immediately if he said that he was a mere traveler, Omri replied, I come from the other world. Okay. वो डरी हुई थी और उसने बोला कि आप तुरंत यहाँ से चले जाओ अगर आप कोई मेयर ट्रेवलर हो। तो उसने बोला कि मैं किसी दूसरे वर्ल्ड से आया हूँ। The astonished, astonished servants went upstairs to her mistress and told her there below in the veranda is a man who ha- who has come from the other world. The mistress sent her servant down to invite Omri into house. Okay, उतनी बात होने के बाद उसने तुरंत ही ये मैसेज अपना, जाकर अपने मालिक को बताया कि एक ऐसा आदमी आया है जो किसी और वर्ल्ड से आया है। तो उसको उसने बोला सर्वेंट को कि जाओ और उसको घर के अंदर लेकर आओ, ठीक है। When Omri went upstairs, um, the mistress asked him, Sir, why have you left the other world? I have come to see my father, answered Omri. Okay.
उसने बोला, जब वो गया वहाँ पर अपस्टेयर मतलब ऊपर होगा रहने वाले मिस्ट्रेस जो रहती होंगे ऊपर, तो उन्होंने एक ही बात इससे पूछी कि आपने अपना वर्ड क्यों छोड़ दिया? ठीक, तो उसने बोला कि मैंने अपने, मैं अपने पापा को देख रहा हूँ, मैं अपने फादर को ढूंढ रहा हूँ, ठीक है। Have you met my father who is dead and now lives there in the other world, said the woman. Okay, और उसने बोला कि क्या आपने मेरे पापा को देखा है? सॉरी सॉरी, यहाँ पर एक नोटिस था। आ, वो जो मिस्ट्रेस थे उसने ये बोला किससे, ओमरी से, कि आप, आप अदर वर्ल्ड से आए हो तो क्या आपने मेरे पापा को देखा है? क्योंकि मुझसे लोग कहते हैं कि वो ख़त्म हो गए हैं और वो किसी दूसरे वर्ल्ड में चले गए। तो what is his name and what does he look like, asked Omri. तो ओमरी ने बोला कि क्या उनका नाम था और वो कैसे दिखने में लगते थे। When the woman describes her father appearance, Omri replied, Yes, I have seen him, and uh, how he is he? She inquired. जब उसने पूरी बात बताई मेरे पापा कैसे लगते थे या क्या उनकी पहचान थी, तो उसने ओमरी ने बोल दिया हाँ हाँ मैंने उन्हें देखा है। तो उसने बोला लेकिन कैसे आपने उन्हें देखा है? Omri shook his head sadly and sighed. Oh, tell me, what is the matter with my father? Asked the woman worried, worriedly. Okay, और ऐसा कह करके उसने अपना सर मतलब दुखी, दुखी मन से जैसे नहीं किया जाता कि मैं बहुत सैड हूँ, इस बात को कह करके हाँ मैंने उन्हें देखा है। अ, तो उसने बोला क्या हो गया, ऐसा क्या हो गया मेरे फादर के साथ जो आप इतना वरीड हो रहे हो, इतना सैड हो रहे हो। तो उसने पूछा कि क्या बात है, ऐसे क्या मैटर हो गया मेरे पिताजी के साथ, मुझे बताइए। ठीक है, अब जो भी कहानी होगी इसके लिए आपको नेक्स्ट सेशन का इंतज़ार करना पड़ेगा। कल फिर हम लोग इसी यूट्यूब चैनल पर मिलते हैं। Okay, good bye, have a nice day.